जय श्री श्याम दोस्तों, सुबह चार बजे से आठ बजे के बीच में यदि आपको ये संकेत मिलते हैं तो समझ जाइए खाटू श्याम बाबा का आपके घर में वास हो चुका है, या आपके जो भी इष्ट देवता है जिनको आप सबसे ज़्यादा मानते हो उस भगवान का आपके घर में वास हो चुका है। इन तीन संकेतों के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि बाबा श्याम का आपके घर में वास हो चुका है। आइए जानते हैं वो कौन से माध्यम है जिससे पता चलता है कि हमारे घर में ईश्वर का वास है। सपन के माध्यम से, शरीर में वाइब्रेशन होने के माध्यम से, आंसू के माध्यम से पता चल जाता है कि भगवान की उपस्थिति हमारे घर में है और भगवान हमारी पूजा को भी स्वीकार करते हैं। कुछ ऐसी घटनाएं हमारे साथ घटित होने लगती है जिससे पता चल जाता है कि हमारे यहाँ भगवान की उपस्थिति है। उन घटनाओं को हम लोग देख भी सकते हैं और महसूस भी कर सकते हैं। लगातार एक सप्ताह से आपको ये क्रियाएं घटित हो रही हैं जो आपको दिखाई भी दे रही है और महसूस भी हो रही हैं। सुबह चार बजे से आठ बजे के बीच में तो समझ आई आप पर भगवान की कृपा है, आप पर और आपके परिवार पर भगवान ने कृपा कर रखी है, भगवान आपके घर में वास करते हैं। आइए जानते हैं आपको कैसे महसूस होगा, कैसे पता चलेगा कि आपके घर में भगवान का वास है। आपको दो तरह से पता चलेगा, एक अदृश्य रूप में, एक दृश्य रूप में। अदृश्य वह चीज़ होती है जो आपको दिखाई नहीं देती, दृश्य जिसे आप देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। कैसे पता करें दृश्य तरीके से भगवान हमारी पूजा को स्वीकार कर रहे हैं, भगवान उस जगह उपस्थित हैं। ज्योति का तेज जलना, यदि ज्योति तेज जल रही है तो उससे पता चलता है भगवान वहाँ पर उपस्थित हैं। इसके साथ ही ज्योति से निकलने वाला धुआं भगवान की तरफ आकर्षित हो रहा है, भगवान की तरफ जा रहा है। और दीपक की बाती में फूल बनना, यदि ये सब लक्षण दिखाई देते हैं तो समझ आई भगवान वहाँ पर दृश्य तरीके से हैं, वहाँ पर भगवान की उपस्थिति है। यदि आपको ऐसे दर्शन होते हैं तो भगवान वहाँ पर विराजमान है। ये तरीका दृश्य तरीका होता है। अब जानते हैं अदृश्य तरीके से भगवान के कैसे दर्शन होते हैं, कैसे भगवान को महसूस किया जा सकता है। जब आपके व्यापार में तरक्की होने लगती है, कारोबार में बढ़ोतरी होने लगती है और धन की प्राप्ति होती है, आपको पता ही नहीं चलता धन कहाँ से आ रहा है, कैसे घर में तरक्की हो रही है और घर में खुशियाँ आने लगती हैं। इसके साथ ही आपके घर में सब कुछ मंगल ही मंगल होता है। उस समय आप समझ जाइए कि भगवान की उपस्थिति है, भगवान का आशीर्वाद है। आपको ये तरीका आदर्श तरीका होता है, इसमें भगवान का दिखाई नहीं देते पर महसूस किया जा सकता है, भगवान की कृपा को महसूस किया कर, किया जा सकता है।
ये तरीका आदर्श तरीका होता है। उस समय आपको भगवान की पूजा अर्चना और अधिक करनी चाहिए और आपको खाटू श्याम बाबा या आपके जो भी इष्ट देवता उनकी पूजा अर्चना और भी करिए, जिससे कि भगवान की कृपा की प्राप्ति हो सके। उस समय भगवान आपसे सबसे ज़्यादा प्रसन्न होते हैं, तभी आपको कृपा की प्राप्ति होती है। चार से आठ बजे के बीच में यदि आपको ये संकेत दिखाई देते हैं तो समझ आई भगवान का वास आपका घर में हो चुका है। सपन के माध्यम से यदि आप सपने में पूजा करते हुए या किसी को दान देते हुए या आपको भगवान के दर्शन होते या आप पंडित से घर में पूजा कराते हो तो ऐसे सपने सुबह के वक्त अगर आपको दिखाई देते तो इससे पता चलता आपके घर में भगवान का वास हो चुका है। ऐसे सपने उन्हीं व्यक्ति को दिखाई देते हैं जो भगवान पर पूर्ण श्रद्धा और आस्था रखता है। उन्हीं को सपने में भगवान ऐसे दर्शन देते हैं जिससे उनको पता चल सके कि भगवान आपकी हर एक मन्नत को स्वीकार कर रहे हैं, भगवान आपकी पूजा को स्वीकार कर रहे हैं। शरीर में वाइब्रेशन के माध्यम से संकेत मिलता है कि आपकी पूजा भगवान स्वीकार करें। जब आप ना चाहते हुए आपका शरीर हिलता है, कंपन करता है, हाथ कभी-कभी हाथ इतनी ज़ोर से हिलने लगता है आपके ना चाहते हुए भी, या आपके पास एक ऐसी ऊर्जा होती है जिससे आपको भगवान की तरफ जोड़ता है, तो उस समय आपका शरीर वाइब्रेट होने लगता है। ये बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत होते हैं। यदि आपके साथ ऐसी घटना घटित हो रही है तो आपको प्रसन्न हो जाना चाहिए कि भगवान आपकी पूजा को स्वीकार कर रहे हैं, तभी आपका शरीर वाइब्रेशन मोड में चला जाता है। आँखों में आंसू के माध्यम से संकेत मिलना। यदि आपकी आंखों में बहुत ज़्यादा आंसू आने लगते पूजा करते समय, आप नहीं चाहते कि आपकी आंखों से आंसू आए, तब भी आपकी आंखों से आंसू आ रहे हैं, तो इसका ये मतलब होता है कि आप भगवान की भक्ति में पूर्ण श्रद्धा भाव से खो जाती हो। आपके चारों तरफ जो भी घटित हो रहा है आपको उस चीज़ से मतलब नहीं होता, क्योंकि आप सिर्फ भगवान की भक्ति में ही खोए हुए हो, तो इस इसी वजह से आपकी आँख आँख से आंसू आने लगते हैं। आंसू आना भी एक शुभ संकेत होता है, जिसका संबंध भगवान से हो जाता है उसी व्यक्ति के आंसू आते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति भगवान के सामने अपनी मर्जी से आंसू तो निकाल सकता है, लेकिन आंसू जो स्वतः ही निकलते हैं वो सिर्फ भगवान की भक्ति से निकलते हैं। जो भगवान की भक्ति में खो जाता है उसी व्यक्ति के आंख से आंसू आते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत होता है। यदि आपको इनमें से एक भी संकेत मिलते हैं तो ये बहुत ज़्यादा शुभ होते हैं, क्योंकि उन्हीं को ये संकेत मिलते हैं जो भगवान की कृपा पाते हैं। हर किसी व्यक्ति को ऐसे संकेत नहीं आते हैं, ऐसे नहीं संकेत मिलते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में जय श्री श्याम अवश्य लिखें। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लेके आती रहूँगी। जय श्री श्याम।